माननीय श्री मोदी जी को मेरा कोटि कोटि प्रणाम। मेरा ममता सैनी नाम है सर। प्रधानमंत्री जी आ, हो रही आ, हमने तो कभी सोचा भी नहीं था वाराणसी तक गंगा जी में बड़ा कार्गो से चलेगा। इसी तरह अपने देश में बनी पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन भी चलने वाली है। मेरा सवाल आपसे यह है कि आखिर चार सालों में इतना सब कुछ कैसे संभव हुआ?
साथियों, आपके को ध्यान होगा, मैंने बहुत पहले ये कहा था कि जब सवा सौ करोड़ देशवासी मिलकर एक कदम आगे बढ़ाएंगे तो हमारा देश सवा सौ करोड़ कदम आगे बढ़ेगा। प्रकृति ने हमारे देश को ढेर सारे अद्भुत वरदान दिए हैं। उन्हीं में भारत भर में फैले नदियों का जाल भी शामिल है। लेकिन ये भी सच्चाई है, इस वरदान को हमारे यहाँ काफी नजरअंदाज किया गया और उसका जो लाभ हम सबको मिलना चाहिए था वो कभी मिल नहीं पाया। आपको जानकर हैरानी होगी कि 2014 से पहले हमारे देश में सिर्फ 5 जलमार्ग थे और उनमें से भी एक ही थोड़ा बहुत काम कर रहा था। आज आपको यह जानकर प्रसन्नता होगी कि सिर्फ 4 साल के भीतर ही हमारी सरकार ने देश में 100 से अधिक नेशनल वाटरवेज की पहचान करके उन्हें विकसित करने का काम शुरू किया है। इसी का परिणाम है कि अब गंगा जी में भी बड़े जहाज चलने लगे हैं। अभी एक मालवाहक जहाज कोलकाता से वाराणसी के लिए निकल चुका है। सरकार चाहती है कि पर्यावरण के अनुकूल इस रास्ते सुलभ और सुगम जलमार्गों का हम अधिक से अधिक उपयोग करें। इसी तरह आप सोचिए कि देश की सबसे तेज चलने वाली शताब्दी ट्रेन 1988 में पटरी पर आई थी। इसके बाद 30 साल तक तेज गति वाली ट्रेनों के बारे में बहुत ज्यादा सोचा ही नहीं गया, जबकि अपने देश में संसाधनों या जनता के सामर्थ्य में कभी कोई कमी नहीं थी। लेकिन इस दौरान दुनिया भर में अनेक देशों ने अपनी आवश्यकता के अनुसार ट्रेनों में बहुत सुधार किया और हम वहीं के वहीं पड़े रहे। परंतु अब जाकर भारत में जो सेमी हाई स्पीड ट्रेन बनी है, उसमें दुनिया की अत्याधुनिक सुविधाएं उपलब्ध हैं। इसे ट्रेन 18 का नाम दिया गया है और इसकी लागत भी दुनिया में बनी इस तरह की दूसरी ट्रेनों की तुलना में बहुत ही कम है। आपको यह जानकर बहुत ही खुशी होगी कि वर्ष 2020 तक बहुत से रूट पर यह तेज गति की ट्रेन चलने लगेगी। साथियों, जब सरकार की नीयत ठीक होती है, वो स्पीड एवं स्केल के आधार पर काम करती है, तो उसे जनता का भी साथ मिलता है और सफलता भी निश्चित रूप से मिलती है।